तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या ऐसी गलतियाँ होती हैं जब आप पहली पहली बार शुरू करते हो सीखना, या आप यूट्यूब वीडियोस देख के सीखना शुरू करते हो, गाना शुरू करते हो, और उसमें आप क्या क्या ऐसी मिस्टेक्स करते हो जो आपको नहीं करनी चाहिए, जिसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है जब आप आगे चल के उन चीज़ों को लगातार प्रैक्टिस करते रहते हो। एक तरह से हम बोले हम फॉल्स प्रैक्टिसेस करने लगते हैं। तो सीधा टाइम बर्बाद ना करते हुए सीधा अपने पॉइंट पे आते हैं। तो सबसे पहले जो एक कॉमन चीज़ जो मैंने देखी है, जो हर जगह पे सबसे ज़्यादा लोग करते हैं, गाते समय गले को प्रॉपर खोल के रखना, मुंह को प्रॉपर खोल के रखना, वो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा मैटर करती है वो चीज़। कि जब भी आप गा रहे हो तो आपने यूजुअली देखा होगा, अगर आप एक एक्सपीरियंस्ड, अगर आप ऑलरेडी सीखते हो या अगर आप भी किसी को सिखाते हो, अगर आप कोई टीचर हो, आप ये वीडियो देख रहे हो, तो आपने देखा होगा जब कोई नया बच्चा आता है या कोई नया स्टूडेंट जब कहीं पे सीखने जाता है तो वो पहली मिस्टेक्स ही यही करता है कि वो घबराते हैं। अब वो हालांकि नेचुरल चीज़ है, हर कोई घबराता है, धीरे धीरे वो ओपन होते हैं उस एनवायरनमेंट में, उस एम्बियंस में जहाँ पे वो सीख रहे होते हैं। या इवन अगर वो अपने घर में ही प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो वो सारे गामा प ध नि सा गाने में घर में वो शर्माते हैं कि किसी को आवाज़ ना आ जाए, किसी मेरे नेबर्स को आवाज़ ना आ जाए, तो कहीं ना कहीं उस चक्कर में अपनी आवाज़ों को दबा लेते हैं। तो अगर आप भी ऐसा ही कुछ करते हो, आपको भी ऐसा कुछ फील होता है, तो उस चीज़ के ही बारे में बात करने वाले हैं कि प्रैक्टिस किस तरीके से करनी है, स्टार्टिंग में ही कैसी प्रैक्टिस करनी है। सबसे पहले कैसे लोग करते हैं वो देख लेते हैं। सा रे गा मा प ध नि सा, सा नी धा प म ग रे सा। जब भी रियाज करने की बात आती है वो इस तरीके से करते हैं, सा रे गा मा प ध नि सा, सा नी धा प म ग रे सा। मुंह उनका बंद होता है और आवाज़ काफ़ी बोले तो प्रॉपर नहीं आ पाती, जो एक फुल पोटेंशियल से आवाज़ आनी चाहिए वो बिल्कुल नहीं आ रही होती। तो उसको करने से आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा। आप इस बात को चाहे मानो या ना मानो, बिल्कुल भी बेनिफिट नहीं होगा। आप उसको छः महीने करोगे तब जाके आपको थोड़ा बहुत कुछ लगेगा। यहीं पे कुछ हमारी गड़बड़ें हो जाती हैं जब हम सोचते हैं कि मेरा आवाज़ में चेंज क्यों नहीं आ रहा, मेरी वॉइस में चेंज क्यों नहीं आ रहा। एक जो पॉजिटिव चेंज होता है, जो आवाज़ हमारी खुलती है, जो गला हमारा खुलता है, जैसे अभी मैं बोल रहा हूँ तो मैं खुल के बोल रहा हूँ, मैं ऐसा अपने मुंह को ऐसा दबा के नहीं बोल रहा, मैं खुल के बोल रहा हूँ, ठीक है। तो वो चीज़ गायकी में पता चल जाती है जब आप किसी को गाना सुनाते हो। तो आपको कैसे करना है प्रैक्टिसेस, आपको स्टार्टिंग से इस चीज़ की आदत लगानी पड़ेगी। सा रे गा मा प ध नि सा, सा नी धा प म ग रे सा, सा रे गा मा प ध नि सा, सा नी धा प म ग रे सा, सा सा रे रे गा गा मा मा प प ध ध नी नी सा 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 नी नी धा धा प प म म गा गा रे रे सा सा, ठीक है। आपको मुंह भी प्रॉपर अच्छे से खोलना होगा। सा रे गा मा प ध नि सा, सा नी धा प म ग रे सा। तो मुंह प्रॉपर नहीं खोलोगे तो आप उस चीज़ के चेंजेस को नहीं देख पाओगे। आप जो भी रियाज करोगे, आप जो भी प्रैक्टिसेस करोगे, कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट बहुत ही कम लेवल्स पे वो दे पाएंगे।
लेकिन अगर आप प्रैक्टिसेस ऐसे करोगे, चाहे आप कुछ भी कर रहे हो, आप राग कर रहे हो, अलंकार कर रहे हो, आप कोई तान कर रहे हो, आपको खुले गले के साथ करना है, आपको स्टार्टिंग में ही आदत डाल लेनी है, आपको बार बार देखना है। आप फ़ोन के कैमराज को ऑन करो, आप उसमें बार बार देखो कि मेरा मुंह कितना खुल रहा है। हालांकि कहा तो ये जाता है कि टू फिंगर्स या थ्री फिंगर्स तक का आप मुंह खोल सकते हो, लेकिन मैं उस चीज़ को नहीं मानता। आप इतना इतना करो कि आप ज़्यादा भी मुंह ना खोलो, जो कि ज़्यादा अजीब भी ना लगे, और येट वो एक प्रॉपर एक डिसेंट सा मुंह आपका खुला हो, ताकि जो वोकल का थ्रो है वो प्रॉपर से निकल पाए, अच्छे तरीके से आ पाए। अब सिंपल सा एग्जाम्पल आप ये भी ले के समझ सकते हो कि अगर हमने कोई पाइप अगर कनेक्ट की है किसी टैप से, तो टैप से जब हम फुल प्रेशर से पानी निकालेंगे, अगर उसके आगे जो माउथ ओपनिंग है उसको ही काफ़ी छोटा रखेंगे तो उस पर काफ़ी दबाव पड़ेगा, पाइप के जो माउथ ओपनिंग है उस पर काफ़ी दबाव पड़ेगा और वो फिर वहाँ से पाइप फट जाएगा या तो ख़राब हो जाएगा। तो सेम चीज़ हमारे गले के साथ होती है कि हम फुल पोटेंशियल से गा सकते हैं, लेकिन हम जानबूझ के, चाहे फियर के नाते, चाहे उसमें डर के या कुछ भी घबराते हुए हम आवाज़ को दबा लेते हैं, जिससे कि वो फॉल्स प्रैक्टिस होती है। तो फॉल्स प्रैक्टिस वो हमारे गले को बल्कि ख़राब ही कर रही होती है, जो कि हमें बाद में पता चलता है, छः महीने एक साल बाद पता चलता है। तो हमें इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं करना। स्टार्टिंग से ही आपको अपनी माउथ ओपनिंग, आपके पाइप की माउथ ओपनिंग आपको फुल रखनी पड़ेगी, तभी जाके जो वाटर है, मीन्स जो हमारा जो वोकल है, जो वोकल थ्रो हमारा निकल के आएगा गले से, हमारे चेस्ट से, हमारे पेट से जो आवाज़ निकल के आएगी, तब जाके कहीं ना कहीं वो एक प्रॉपर थ्रो बना पाएगी, तब जाके आपका एक टेक्सचर भी एक अच्छा डेवलप हो पाएगा। तो सबसे बड़ी चीज़ है ये सबसे, और ये मैं सबसे बड़ा पॉइंट मानता हूँ इसको, आपको स्टार्टिंग से ही इसकी आदत डाल लेनी है कि आप मुंह को बंद ना रखें, मुंह को प्रॉपर खोल के गाएं। आपको स्टार्टिंग से ही उस पर काम करना है, क्योंकि क्या होता है स्टार्टिंग में हम अपनी आवाज़ पे ध्यान देते हैं, हम इस पे ध्यान नहीं देते कि मैं डर रहा हूँ कहीं पे गाने से, कि मेरे सामने अगर पाँच छः लोग बैठ गए, मेरे सामने कुछ ऑडियंसेस आ गए, या इवन मुझे अगर फ्रेंड सर्कल में भी गाना है, तो आप उसमें डरने लगते हो। आपको स्टार्टिंग से ही उस पर प्रैक्टिस करनी है कि मैं डरूँ नहीं, मुझे घबराहट ना हो। तो इसमें कैसे आप वो कर पाओगे, आपको आवाज़ खोल के गानी है। आवाज़ खोल के गाओगे आप तो आपके सुर भी अच्छे से लगेंगे, आपके सुर भी परफेक्ट लगेंगे। और जैसे ही आप इसको प्रैक्टिसेस में लाओगे, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपको within a week, within a week आपकी आवाज़ में आपको चेंज दिख जाएगा कि हाँ, मैंने जहाँ पे जो प्रैक्टिसेस की थी इसका मुझे चेंज दिख रहा है, मुझे अपनी आवाज़ में फ़र्क दिख रहा है, मेरी आवाज़ खुल रही है, मेरा गला खुल रहा है। इसलिए कुछ लोग आपने बोला, आपने देखा भी होगा, कुछ लोग कई बार बोलते हैं कि आप गला खोल के नहीं गा रहे, आप मुंह बंद करके गा रहे हो काफ़ी, आप फुल पोटेंशियल से नहीं गा पा रहे, तो वो इसी चीज़ की तरफ इशारा कर रहे होते हैं। तो ये एक सबसे बड़ी चीज़ है, इस पर आपको वर्क डेफिनेटली करना है। आपको सिंपल मैंने बता दिया आपको सिंपल सारे गामा प ध नि सा के मेथड से कि आपको सारे गामा प ध नि सा सा नी धा प मा ग रे सा इस तरीके से करना है, और ऐसे तो बिल्कुल नहीं करना, सारे गा मा प ध नि सा सा नी धा प म ग रे सा। सुनने वाले को ही पता चल जाएगा कि ये किसी से डर के गा रहे हैं या सहम के गा रहे हैं काफ़ी। तो ऐसा नहीं करना आपको, नहीं तो कहीं ना कहीं आपकी आदत वहीं पड़ जाएगी और उससे फ़र्क कुछ होने नहीं वाला। इससे बढ़िया तो आप प्रैक्टिस ही मत करो। अगर प्रैक्टिस करो तो इस तरीके से करो ताकि उसका बेनिफिट भी आपको हफ्ते में या एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में दिख भी सके। ऐसी प्रैक्टिस मत करो जो आपको एक रॉन्ग डायरेक्शन में लेके जा रही है। और साथ ही साथ आपको बार बार इसलिए ऑब्जर्व भी करना पड़ेगा, मेरी आवाज़ किस तरीके से, मैं कहाँ, मेरी आवाज़ कितनी खुल पा रही है, मेरी माउथ ओपनिंग प्रॉपर हो पा रही है नहीं हो पा रही। तभी आप जब गाना कोई गाओगे तब उसके आप अच्छे से नोट्स भी पकड़ पाओगे एंड आप उसमें वेरिएशंस भी जब डालोगे तभी वो सुनने में भी अच्छा लगेगा। क्योंकि खुल के ही जब आवाज़ आएगी, किसी स्पीकर से खुल के जब आवाज़ आएगी, दब के नहीं आएगी, तभी वो सुनने में भी अच्छा लगेगा। So that's all about this video. Next video में मिलेंगे किसी और टिप के साथ। आई होप आप इन टिप्स का यूज़ करके अपनी आवाज़ में चेंजेस देख पाओगे एंड इसी तरीके से प्रैक्टिस कर पाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।